Hello everyone, welcome to my new lecture, myself Manish. तो Nuclear Physics पढ़ रहे थे हम लोग, ठीक है। देखो मैं अब से क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा मतलब तुम लोग एग्ज़ाम भी पास आने वाला है, एक दो महीने में एग्ज़ाम आ जाएगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, पूरा पूरा चैप्टर को कंप्लीट ना करा के जो जो इंपॉर्टेंट वाला चैप्टर, जो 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 इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है उसको मैं कवर करा रहा हूँ, ठीक है। अदरवाइज़ क्या होगा, बहुत ही लेंदी पड़ेगा और हर एक टॉपिक कराऊंगा ना तो आप लोगों को भी पढ़ने में थोड़ा दिक्कत जाएगा, क्योंकि जो, जो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट नहीं है वो सब टॉपिक को मैं क्या कर रहा हूँ, स्किप कर रहा हूँ, और जो जो मेनली जो टॉपिक पूछा जाता है एग्जाम में उसको यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कवर करा रहे हैं, ठीक है। जैसे ये वाला जो चैप्टर था इसमें मैं करने के लिए तो पूरा कराऊंगा सोचा था, लेकिन क्या है मेरे को भी थोड़ा टाइम कम मिल रहा है और आप लोग का भी एग्ज़ाम बहुत ही पास आ रहा है, ठीक है। इसलिए जो जो मेन मेन टॉपिक है, जैसे कि इस जो चैप्टर में, आ, Mass Defect वाला जो पॉइंट था और बाइंडिंग एनर्जी वाला था, ठीक है, स्टेबिलिटी ऑफ न्यूक्लियस वो वाला था, ये जो टॉपिक है ना इसको मैं पहले करा देता हूँ। उसके बाद जैसे कुछ टॉपिक और कराना रहेगा जो आप लोग जैसे कुछ बोलोगे कि सर ये वाला भी, अ, करा दीजिए करके, तो मैं उसको कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। बाकी मेनली जो इंपॉर्टेंट है उसी को ही कवर करा रहे हैं, क्योंकि जो Nuclear Physics है ना वो थोड़ा सा लंबा पड़ेगा। अभी इसके बाद रेडियो एक्टिविटी वाला भी चैप्टर है, उसमें भी काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट, अ, अ, पॉइंट उसमें आएंगे। और उसके बाद फिर तुम्हारा जो न्यूक्लियर मॉडल वाला है वो भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, जैसे उसमें, अ, कोस मॉडल वगैरह पढ़ेंगे, नि-, अ, लिक्विड ड्रॉप मॉडल वगैरह पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सबको कंप्लीट कराने में ना तुम लोग को बहुत टाइम चले जाएगा। उससे अच्छा मैं क्या कर रहा हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उसको मैं पहले कंप्लीट करा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद भी किसी टॉपिक को समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप लोग कमेंट करना, मैं उसको बता दूँगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो जो आज का लेक्चर रहेगा ना, इसमें हम लोग Mass Defect को पढ़ेंगे, द्रव्यमान क्षति, ठीक है। सबसे पहले मैं हेडिंग डालता हूँ, फिर इसका स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अ, दिख रहा होगा हेडिंग क्या हो जाएगा, Mass Defect, जिसको इंग्लिश में, अ, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, द्रव्यमान क्षति। तो क्या होता है द्रव्यमान क्षति? तो देखो कोई भी जो न्यूक्लियस है, कोई भी जो नाभिक है, वो किन चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, तो जो उसके न्यूक्लियॉन है, मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ध्यान रखना, न्यूक्लियॉन बोलने का मतलब है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इन्हीं, इन्हीं दोनों को क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन बोला जाता है, ठीक है। तो जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इन दोनों मिलकर क्या करेंगे, एक नाभिक बनाएंगे। तो जो नाभिक जो बन रहा है उसका जो द्रव्यमान है वो किसके बराबर होना चाहिए, तो जो न्यूक्लियॉन है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, इन दोनों के द्रव्यमान के योग के बराबर होना चाहिए। क्योंकि नाभिक किससे मिलकर बन रहा है, ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, इन्हीं दोनों से मिलकर बन रहा है। तो जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, इनका जो मास है किसके बराबर होना चाहिए, जो नाभिक बन रहा है उसके बराबर होना चाहिए। लेकिन एक्चुअली में होता क्या है, जो नाभिक बन रहा है, जो नाभिक बन गया उसका जो मास है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन या फिर न्यूक्लियॉन उसके मास के बराबर नहीं होता, उससे थोड़ा सा कम होता है। समझ में आया? मतलब देखो, जैसे मैं थोड़े से एग्जांपल से बताता हूँ इसको।
जैसे कि मान लेते हैं ये प्रोटॉन हो गया, ये न्यूट्रॉन हो गया, इन दोनों मिलकर क्या करेंगे, नाभिक बनाएंगे। तो ये समझ, इसको समझ लो नाभिक है। तो ये जो नाभिक का जो द्रव्यमान है ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के द्रव्यमान के योग के बराबर होना चाहिए। हम लोग जनरली जैसे पढ़ते हैं तो यही होता है ना, दो वस्तु मिलकर आपस में तीसरी वस्तु बना रहे हैं तो तीसरी वस्तु का द्रव्यमान पहली दोनों वस्तुओं के योग के बराबर होना चाहिए। लेकिन होता क्या है, जो नाभिक बन रहा है इसका जो द्रव्यमान है इन दोनों जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है इनके द्रव्यमान के बराबर नहीं होता, बल्कि इससे कम होता है। नाभिक का जो द्रव्यमान है वो कम होता है। तो ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब ये दोनों मिलकर जब बना जब मिलकर नाभिक बनाएंगे तो कुछ द्रव्यमान और नाभिक बनाने में क्षय हो जाता है, ठीक है। मतलब द्रव्यमान का क्या हो जाता है, नुकसान हो जाता है, क्षति हो जाता है। तो ये जो मास को जो क्षति हो रही है इसी को ही बोलते हैं Mass Defect या फिर द्रव्यमान क्षति। द्रव्यमान में क्या हो गया, थोड़ा सा कमी हो गया, नुकसान हो गया। तो नाभिक को बनाने में जो क्षति हो रही है उसी को ही बोलते हैं द्रव्यमान क्षति, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इसको अब लोग अपने लैंग्वेज में लिखना, ध्यान रखना, जरूरी नहीं है जो बुक में लिखा हो उसी लैंग्वेज में ही आपको लिखना है। आप एग्जाम में थोड़ा सा अपने लैंग्वेज में भी अगर लिखना चाहोगे तो लिख सकते हो, बस सेंस सही रहना चाहिए कि बोल क्या रहे हो, ठीक है। और जिसको अपने लैंग्वेज में नहीं आता एक बार बुक को पढ़ना तो और अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यदि इसको फार्मूला के रूप में लिखना चाहूँ तो भी मैं इसको लिख सकता हूँ। तो कैसे लिखते हैं उसको मैं पहले बता देता हूँ, ठीक है। तो देखो फार्मूला के रूप में यदि हम लोग लिखेंगे तो पहले मैं शब्दों के रूप में लिखता हूँ, फिर उसी चीज़ को ही हम लोग मैथमेटिकली भी लिख सकते हैं, गणितीय रूप में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यदि मैं शब्दों के रूप में लिखना चाहूँ तो क्या लिख दूँगा, द्रव्यमान क्षति, ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं। इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो देखो द्रव्यमान क्षति मतलब हम लोग कितना द्रव्यमान में नुकसान हुआ है उसको हम लोग यहाँ पे मेज़र करना है, ठीक है। तो द्रव्यमान में जैसे नुकसान कितना हुआ है वो कैसे मेज़र करेंगे, तो जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है उसके द्रव्यमान का योग ले लेते हैं, और जो नाभिक बना हुआ है, इन्हीं दोनों मिलकर नाभिक बना रहे हैं, तो जो नाभिक बनने के बाद जो उसका द्रव्यमान है उसको उसमें माइनस कर देता हूँ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, हमारे पास जितना द्रव्यमान में नुकसान हुआ है वो निकल जाएगा। समझ में आ रहा है ना। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन इन दोनों का मैं क्या करता हूँ, मास ले लेता हूँ, उसका योग कर दूंगा न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का। उसके बाद जो नाभिक बना हुआ है उसको मैं इसमें से माइनस कर दूंगा, तो कितना नाभिक में जो द्रव्य, नाभिक का जो द्रव्यमान है उसमें कितना नुकसान हो रहा है वो हमको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यही करने वाले हैं। तो द्रव्यमान क्षति देखना इसको कैसे, मतलब आप लोग फार्मूला यहाँ से निकाल सकते हो, ठीक है। तो मैं क्या लिख दूंगा, द्रव्यमान क्षति बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रोटॉन का द्रव्यमान, प्रोटॉन का द्रव्यमान, ठीक है। उसके बाद प्लस न्यूट्रॉन का द्रव्यमान, जो कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलकर बनाएंगे, इसलिए यहाँ पे प्रोटॉन का द्रव्यमान और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान, ठीक है। फार्मूला को थोड़ा देखते रहना, समझ में आ जाएगा। न्यूट्रॉन का द्रव्यमान, लेकिन आप लोग को पता है ये तो किसी भी एक यदि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है तब की बात है, लेकिन चलो उससे पहले थोड़ा सा और आगे बताते हैं। तो ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान दोनों का योग हो गया, ठीक है। तो ये जो मास बनेगा वो हो गया, और उसमें हमको क्या करना है, जो न्यूक्लियस जो बन रहा है उसका द्रव्यमान को माइनस करना है। तो मैं क्या लिख दूंगा, नाभिक का, नाभिक का वास्तविक द्रव्यमान, या फिर जो रियल मास है, मतलब नाभिक का जो बनने के बाद जो मास आ रहा है उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। नाभिक का वास्तविक द्रव्यमान। हाँ, अब ये बोल रहा था मैं कि जैसे कोई भी नाभिक बना रहे हैं तो ये जब एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन है तब की बात है, लेकिन हम लोग क्या, हम लोग को मालूम है कि किसी भी जैसे कोई भी एक परमाणु हो गया उसमें ज़रूरी नहीं है कि क्या हो, एक ही प्रोटॉन एक ही न्यूट्रॉन हो, बहुत सारे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हो सकते हैं, ठीक है। तो जैसे उनका हमको द्रव्यमान में क्षति निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा प्रोटॉन और ज़्यादा न्यूट्रॉन को जोड़ना पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पे मैं क्या, मेरे को क्या करना पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा प्रोटॉनों की संख्या, प्रोटॉनों की संख्या। उसी प्रकार इसमें क्या करना पड़ेगा, न्यूट्रॉन की जितनी संख्या है उसको यहाँ पे गुणा करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या। तो अब ये जो फार्मूला बनाना, ये किसका फार्मूला है, द्रव्यमान क्षति का। जैसे एक बार थोड़ा सा और समझा देता हूँ, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के योग, तो एक ही प्रोटॉन एक ही न्यूट्रॉन तो होने से रहे, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जितने प्रोटॉन हैं उसको गुणा करना पड़ेगा। मान लो आठ प्रोटॉन है तो आठ गुणा एक प्रोटॉन का द्रव्यमान, ऐसे करना पड़ेगा, ठीक है। मान लो दस प्रोटॉन है तो यहाँ पे दस गुणा एक प्रोटॉन का द्रव्यमान, तो दस गुणा एक प्रोटॉन का द्रव्यमान यहाँ पे हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे प्रोटॉनों की संख्या गुणा प्रोटॉनों का द्रव्यमान धन न्यूट्रॉनों की संख्या गुणा न्यूट्रॉनों का द्रव्यमान। तो ये हो गया हम लोग का जो न्यूक्लियॉन था उसका द्रव्यमान। उसमें हमको क्या करना पड़ेगा, जो नाभिक बना हुआ है उसका द्रव्यमान को यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा, तो हमको पता चल जाएगा उस नाभिक के लिए जो बन, जो नाभिक बना रहे हैं उसके लिए द्रव्यमान क्षति कितना है, ठीक है। तो ये आपका फार्मूला हो जाएगा शब्दों के रूप में। यदि इसी को मैं मैथमेटिकली के रूप में लिखना चाहूँ तो कैसे लिख सकते हैं, देखो तो मैं द्रव्यमान क्षति को ना डेल एम से शो किया जाता है, ठीक है, डेल एम, तो ऐसे लिख सकते हैं। उसके बाद प्रोटॉनों की संख्या, तो प्रोटॉन को किससे दर्शाते हैं, जेड से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जेड गुणा प्रोटॉन का द्रव्यमान, तो प्रोटॉन का द्रव्यमान को मैं कैसे लिखूंगा, एम पी, ठीक है, एम मतलब मास, पी मतलब प्रोटॉन, तो प्रोटॉन का वहाँ पे देखो इसको जेड इसलिए लिखा हूँ क्योंकि जितने कोई भी कोई भी परमाणु में जितने प्रोटॉन की संख्या होती है उतना ही उसका परमाणु क्रमांक होता है, तो यहाँ पे मैं इसके लिए जेड लिख दिया हूँ, ठीक है। चाहो तो आप लोग पी भी लिख सकते हो, लेकिन बुक वगैरह में जनरली जेड लिखा रहता है, इसलिए जेड हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, प्लस, ये एक चीज़ बन गया, ठीक है। न्यूट्रॉनों की संख्या, तो न्यूट्रॉनों की संख्या को मैं क्या लिख सकता हूँ, आप लोग चाहो तो एन लिख सकते हो, ऐसा एन लिख सकते हो, ठीक है। लेकिन जनरली क्या होता है, बुक में ए माइनस जेड लिखा रहता है, ठीक है, ए माइनस जेड, ये एक्चुअली में क्या है, न्यूट्रॉन ही है, है ना। परमाणु भार में से परमाणु क्रमांक को घटा देंगे तो न्यूट्रॉन की संख्या निकल जाती है। तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, एन ना लिख के क्या लिख दूंगा, ए माइनस जेड। तो ये निकल गया न्यूट्रॉनों की संख्या। गुणा क्या करना है, न्यूट्रॉन का द्रव्यमान करना है। तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, न्यूट्रॉन का द्रव्यमान तो एम एन, ये एम पी था, ये एम एन है, ठीक है। तो ये निकल गया, क्या निकल गया, इतना पूरा टोटल, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें से माइनस करना है नाभिक का वास्तविक द्रव्यमान। तो नाभिक का वास्तविक द्रव्यमान को मैं किससे डिनोट करता हूँ, कैपिटल एम से। तो यहाँ पे मैं क्या लिख दिया, कैपिटल एम। चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, कैसे, ये कुछ इस टाइप से, ठीक, ऐसा भी लिख सकते हो, लेकिन अभी यहाँ पे मैं क्या लिखता हूँ, एम लिखता हूँ, ठीक है। तो ये क्या बन गया हमारा द्रव्यमान क्षति का मैथमेटिकली फार्मूला। आप लोग इसको याद मत रखना, ये तो मैं समझाने के लिए बताया हूँ कि कैसे फार्मूला आया हुआ है, आप लोग डायरेक्ट इसको याद रखना। तो इसको कैसे याद कर सकते हो, जेड गुणा एम पी प्लस न्यूट्रॉन की संख्या मतलब ए माइनस जेड गुणा एम एन, उसके बाद माइनस कैपिटल एम। यहाँ कैपिटल एम क्या है, जो नाभिक बना हुआ है उसका वास्तविक द्रव्यमान है, मतलब बनने के बाद जो द्रव्यमान है वो। तो यदि मैं उन दोनों न्यूक्लियनों का योग मतलब न्यूक्लियनों का जो मास है उसमें से वास्तविक द्रव्यमान घटा दूंगा तो क्या निकल जाएगा हमारे पास, डेल एम निकल जाएगा, मतलब द्रव्यमान क्षति निकल जाएगा। तो इस प्रकार से किसी भी न्यूक्लियस के लिए हम लोग डेल एम का मान यहाँ पे निकाल सकते हैं। देखो अब इसके बाद क्या करते हैं, जो डेल एम निकाल रहे हैं इसके यूनिट के बारे में बात कर लेते हैं कि इसका यूनिट क्या होता है। देखो तो न्यूक्लियस के बा-, बारे में हम लोग बात कर रहे हैं तो हम लोग किलोग्राम या द्रव, अ, मतलब किलोग्राम या फिर ग्राम इसके बारे में बात नहीं कर सकते, क्योंकि जो न्यूक्लियस के बारे में बात कर रहे हैं तो वो बहुत ही छोटे छोटे चीज़ होते हैं, है ना। तो इसलिए उसका द्रव्यमान क्या होता है, एक दूसरा मेजरमेंट रखता है, उसके लिए हम उसको यूज़ करते हैं ए एम यू के बारे में, ठीक है। तो ए एम यू क्या होता है, एटॉमिक मास यूनिट। आप लोगों ने पहले भी सुना होगा और जब मैं, अ, स्टार्टिंग में जब प्रॉपर्टीज़ वगैरह पढ़ा रहा था उस टाइम भी बताया था ए एम यू क्या होता है, ठीक है। तो इसका द्रव्यमान का जो मात्रक है वो क्या हो जाएगा, एटॉमिक मास यूनिट, ठीक है। मैं यहाँ पे भी इसको लिख देता हूँ, मात्रक, ठीक है। ये मात्रक किसका है, ये डेल एम जो आएगा ना उसका मात्रक है, ठीक है। तो क्या हो जाता है इसका, ए एम यू, इंग्लिश में मैं इसका फुल फॉर्म लिख देता हूँ, एटॉमिक मास यूनिट, ठीक है, ये बोलते हैं। और इसका जो मान, इसका जो मान होता है वो कितना होता है वो आप लोग को पता होना चाहिए। तो इसका जो मान है ना वो उसको आपको डायरेक्ट याद रखना पड़ेगा, याद रख लोगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी चाहो तो निकाल सकते हो, निकालने में भी कैसे आएगा मैं बता देता हूँ, लेकिन बेटर रहेगा आप लोग याद करना। तो जो एक ए एम यू का जो मान है, इसका जो मान होता है एक दशमलव छः सात गुणा दस की घात ऋण सत्ताईस के जी, मतलब सोच सकते हो एक ए एम यू बराबर दस की घात ऋण सत्ताईस के जी, मतलब एक के जी आप लोग को पता होगा कितना होता है, एक किलोग्राम का बाट आप लोग देखे होंगे, उसका दस की घात ऋण सत्ताईसवां भाग, मतलब बहुत ही छोटा इसका द्रव्यमान रहेगा, ठीक है। तो देखिए जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उसका मास कितना होता है वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो जो एम पी का जो मान होता है वो होता है one point zero zero seven two eight A M U, ठीक है, मतलब लगभग लगभग वन ए एम यू के बराबर ही होता है, बस पॉइंट में थोड़ा सा वहाँ पे अंतर रहता है। जो एम एन है उसका मान कितना होता है, वन पॉइंट, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों का मास लगभग लगभग बराबर ही होता है, पॉइंट में थोड़ा सा अंतर रहता है। तो ये one point zero zero eight eight seven A M U इतना होता है, ठीक है। और जो न्यूट्रॉन है उसका, सॉरी जो इलेक्ट्रॉन है उसका भी मास आपको पता होना चाहिए। तो आप लोगों को पहले से ही मालूम है कि जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है उसका मास इलेक्ट्रॉन के मास से बहुत ज़्यादा होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन का मास बहुत ही कम होता है, ठीक है। इसीलिए हल्के होते हैं, इसीलिए क्या होते हैं बाहर जो कक्षा रहता है उसमें चक्कर लगाते रहते हैं, और भारी होने के कारण इन दोनों क्या रहते हैं नाभिक में ही रुके रहते हैं, ऐसा समझ सकते हो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका जो द्रव्यमान है वो होता है शून्य दशमलव शून्य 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 पाँच सौ पचास ए एम यू, कुछ इस टाइप से होता है, ठीक है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। तो ठीक है, पाँच सौ पचास, एट सिक्स सेवन और सेवन टू एट, ठीक है, ये एट सिक्स सेवन, ठीक है, इतना होता है। तो ये आप लोग को ये भी डायरेक्ट याद होना चाहिए। देखो जितना भी ये जो वैल्यू आर है ना, ये सब आपको याद होना चाहिए। ये सब न्यूमेरिकल में डायरेक्ट पूछा, पूछ लिया जाता है, या फिर ऑप्शनल क्वेश्चन नहीं पूछ सकता है कितना होता है, ठीक है। तो ये आपको पता रहेगा। फिर यहाँ से किसी भी हम लोग को जैसे कोई भी न्यूक्लियर परमाणु दे दिया गया, उसका हमको बोलेगा कि डेल एम का मान निकालना है। तो डेल एम का मान निकालना है तो जैसे कार्बन का, कार्बन के लिए निकालना रहेगा तो कैसे करेंगे, यहाँ पे जेड की जगह हमें क्या रख देंगे, सिक्स रख देंगे, और एम पी का मान हमको पता है ये रख देंगे, तो इसका मान निकल जाएगा। प्लस कार्बन न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, तो उसका पहले क्या पता होना चाहिए, परमाणु भार पता होना चाहिए, बारह, अभी बारह, बारह में से छः घटेगा तो छः, छः उसमें न्यूट्रॉन की संख्या हो जाएगी, और एम एन मतलब इसका मान यहाँ पे रख देंगे तो यहाँ पे भी इसका मान निकल जाएगा। उसके बाद जो नाभिक जो बन रहा है उसका जो मास कितना है वो हमको पता रहेगा, तो फिर हम लोग डेल एम का मान क्या कर सकते हैं, वहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार से क्या करते हैं, द्रव्यमान क्षति हम लोग निकाल सकते हैं। अब क्या करते हैं, एक छोटा सा और एक पॉइंट इसमें रहता है कि कई बार क्या करता है एग्जाम में चार नंबर या छः नंबर का क्वेश्चन पूछना रहेगा तो क्या करेगा, द्रव्यमान क्षति जो डेल एम है और जो परमाणु भार ए है, इन दोनों के बीच में ग्राफ पूछ लेता है कि उन दोनों के बीच में क्या रिलेशन होता है। मतलब जैसे जैसे हम लोग ए का मान बढ़ाते जाएंगे, परमाणु भार का मान जो है बढ़ाते जाएंगे, तो डेल एम के मान में क्या परिवर्तन आएगा, क्या डेल एम का मान भी बढ़ते जाता है या डेल एम का मान घटते जाता है, या फिर क्या रिलेशन होता है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। तो मैं इतना तो समझ में आ गया होगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसको मिटाता हूँ, फिर डेल एम और ए के बीच में हम लोग यहाँ पे ग्राफ खींचते हैं, ठीक है। ठीक है, तो अब बात करते हैं डेल एम वर्सेस ए में ग्राफ। तो देखो, उससे पहले ये बता देता हूँ कि जिसका जितना ज़्यादा डेल एम का मान होता है, मतलब कोई भी परमाणु है उसका द्रव्यमान क्षति उसमें जितना ज़्यादा हो रही है, उतना ही वो क्या होता है, वो जो नाभिक बन रहा है वो उतना ही ज़्यादा स्टेबल होता है, उतना ही ज़्यादा वो स्थायित्व का गुण रखता है, ठीक है। जिसमें डेल एम का मान ज़्यादा हो रहा है वो ज़्यादा स्थायी होगा, और जिसमें डेल एम का मान कम है वो कम स्थायी होगा। तो इसको यहाँ पे ग्राफ में समझते हैं। तो देखिए कुछ इस टिप्स से इसका द्रव्यमान और क्षति और द्रव्यमान संख्या ए, इन दोनों के बीच में क्या रहता है, ग्राफ रहता है। मतलब एक साइड में क्या कर दिया हूँ, द्रव्यमान संख्या ले लिया, उसका कुछ पैमाना रख लिया, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 100, पूरे 220 तक, ठीक है। मतलब ए का मान क्या हो रहा है, अलग अलग बढ़ते जा रहा है। उसके बाद यदि मैं दूसरे साइड में क्या ले लूँ, डेल एम को ले लूँ दूसरे एक्सिस में द्रव्यमान क्षति को। यहाँ पे देखो मैं जो पैमाना लिया हूँ ना, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। कैसे, देखो यहाँ पे मैं क्या लिया हूँ, जीरो लिया हूँ। जीरो इसलिए लिया हूँ क्योंकि इधर नीचे ऋणात्मक को भी मेरे को दिखाना पड़ेगा। कुछ कुछ परमाणु ऐसे होते हैं उनका जब नाभिक बनता है तो उसका जो द्रव्यमान क्षति का आता है वो ऋणात्मक होता है, मतलब जीरो से भी कम होता है। ऐसा क्यों होता है बताएंगे आगे थोड़ा देर बाद में। लेकिन यदि मैं इसको ग्राफ में शो करना है तो यहाँ पे मेरे को जीरो से नीचे लेना पड़ेगा। यदि मान लो यहाँ पे मैं जीरो लेता तो फिर नीचे लेना पड़ता, जो कि गलत हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए मैं जीरो का लाइन जो है ये बीचों बीच लिए यहाँ पे लिए लिया हूँ, और यदि ऋणात्मक है तो ये फिर नीचे से हो जाएगा और धनात्मक है तो फिर ये ऊपर से हो जाएगा। यहाँ पे इसका पैमाना जीरो शून्य दशमलव शून्य पाँच ए एम यू, उसके बाद उसके ऊपर में zero point one zero A M U, ठीक है। तो ये हो गया। तो देखो कुछ इस टिप्स इसका ग्राफ बनता है। अब यहाँ पे ग्राफ में कुछ कुछ पॉइंट है, उसको मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, फिर ये पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तीन पॉइंट में बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, तो ऐसे परमाणु जिनका द्रव्यमान संख्या 20 से बढ़कर 110 तक होती है, मतलब 20 से ज़्यादा होती जाती है 110 तक, तो वैसे परमाणु का जो नाभिक बनता है उसमें जो द्रव्यमान क्षति होती है वो क्या होती है, बढ़ते जाती है। मतलब उसका स्थायित्व तो भी क्या होने लगते जाएगा, बढ़ते जाएगा। मतलब मैं पहले बता चुका हूँ, जिसका द्रव्यमान क्षति ज़्यादा होगा उतना ही वो क्या होगा, स्टेबल होगा, उतना ही ज़्यादा वो स्थायित्व को प्राप्त करेगा। मतलब द्रव्यमान संख्या 20 से ज़्यादा, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110 तक उसका स्थायित्व क्या होने लगता है, बढ़ते जाता है। उसके बाद 110 से फिर यदि द्रव्यमान संख्या ए का मान और ज़्यादा बढ़ता है, 130, 140, 150, 60 ऐसे बढ़ते जाएगा 200 तक, तो उसका जो स्थायित्व है वो कम होने लगता है, वो कम स्थायित्व आ जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखो आप लोग पढ़े होंगे जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं, ठीक है, वो कम स्थायित्व होते हैं। तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि यहाँ पे द्रव्यमान संख्या का मान क्या होने लग रहा है, बढ़ रहा है, उसमें द्रव्यमान क्षति का मान कम हो रहा है, इसीलिए वो स्थायित्व को प्राप्त नहीं कर पाता, इसलिए उसका स्थायित्व क्या होने लगता है, कम होने लगता है। तो मैं यहाँ पे पहला पॉइंट में क्या लिख सकता हूँ, ए बराबर 110 वाले नाभिक या फिर परमाणु में द्रव्यमान क्षति, द्रव्यमान क्षति मैक्सिमम होती है, मैक्सिमम होती है। और या, या तो इसको थोड़ा सा और एक्सपेंड करके कैसे लिख सकते हो, 20 से ज़्यादा बढ़ाने पर, मतलब ऐसे परमाणु जिनका द्रव्यमान संख्या 20 से ज़्यादा होती जाती है और 110 से कम होती है, उनका स्थायित्व बढ़ते जाता है। और अगेन 110 से ज़्यादा हम लोग करेंगे, करेंगे तो क्या होगा, उसका स्थायित्व फिर से कम होने लगता है। ये यहाँ पे ऐड कर लेना, ठीक है। इसके बाद दूसरा पॉइंट के बारे में बात करें तो दूसरा पॉइंट में क्या होगा, हम लोग थोड़ा सा ऋणात्मक जो हम भाग बनाए हुए हैं उसको एक्सप्लेन करते हैं। तो ऋणात्मक भाग के लिए क्या होगा, ए का मान 20 से यदि कम है, 1 2 3 4 5 6 7 20 तक, ठीक है, उसका जो द्रव्यमान क्षति है वो ऋणात्मक होता है। और दूसरा कंडीशन, यदि ए का मान 200 से अधिक है तो उसके लिए भी डेल एम का मान क्या होता है, ऋणात्मक होता है। ऐसा क्यों होता है? ऋणात्मक होने का मतलब समझो, देखो डेल एम क्या हो रहा था, नाभिक जो बन रहा था उसमें कुछ कमी आ रही थी नाभिक में, ठीक है, तो कितना कमी आ रही थी वही डेल एम है। तो यहाँ पे ऋणात्मक हो रहा है, ऋणात्मक हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पे जो नाभिक बन रहा है उसका द्रव्यमान कमी नहीं रही हो, कमी नहीं हो रही है, उसमें और ज़्यादा बढ़ोतरी हो जा रही है। मतलब देखो ये कैसा हो रहा है भाई, एक न्यूट्रॉन एक प्रोटॉन है, दोनों मिलकर नाभिक बना रहे हैं, तो ये तो समझ में आ रहा है कि हाँ या तो उसके बराबर हो सकती है या तो उसे कम हो सकती है, लेकिन ज़्यादा कैसे हो गई, ज़्यादा तो हो नहीं सकती। तो इसका कारण ये रहता है कि जो 20 से कम वाले जो परमाणु हैं या फिर जो 200 से ज़्यादा वाले परमाणु हैं, उनके नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बस नहीं होते, बल्कि उसके साथ साथ और भी कुछ कण पाए जाते हैं, जिसके कारण जो नाभिक बन रहा है उसमें जो द्रव्यमान क्षति है वो ऋणात्मक हो रही है, मतलब उसका द्रव्यमान बढ़ जा रहा है। तो जो वो नाभिक में कौन से कण पाए जा रहे हैं वो अल्फा कण, बीटा कण, गामा कण ये हो सकते हैं, ठीक है, जनरली अल्फा कण होते हैं। तो इसीलिए जो उसका मास है वो जो नाभिक न्यूक्लियॉन है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है, उसके मास से ज़्यादा होता है, इसीलिए उसका डेल एम का मान ऋणात्मक होता है। समझ में आया? मतलब जो नाभिक बन रहा है ना वो और ज़्यादा हो जाती है, तो उसका इसलिए डेल एम का मान ऋणात्मक होता है। तो वो 20 से यदि कम है और 200 से ज़्यादा है तो उसका जो डेल एम का मान है वो ऋणात्मक होता है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ए का मान 20 से कम, इसको मैं सिंबॉलिक रूप में लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, बीस से कम तथा ए का जो मान है दो सौ से ज़्यादा होने पर होने पर डेल एम का मान, डेल एम का मान ऋणात्मक हो जाता है, ऋणात्मक हो जाता है। और आगे चाहो तो लिख सकते हो इसमें एक्सपेंड करके, मैं पूरा पूरा नहीं लिख रहा हूँ, उसको वर्बली बोल दिया रहा हूँ, आप लोग इसको लिख लेना। या तो मैं क्या करूँगा, इसका जो नोट्स है ना, या जो मैं जिस बुक से पढ़ा रहा हूँ उसका मैं पीडीएफ बना के टेलीग्राम मेरा जो चैनल है उसमें मैं अपलोड कर दूँ, डाल दूँगा, ठीक है। उसमें देख लेना। अगर टेलीग्राम में आप लोग नहीं ऐड हो तो मेरा जो थंबनेल रहता है यूट्यूब के या फिर डिस्क्रिप्शन है उसमें भी मेरा नंबर है, तो आप लोग उसमें से जाकर सीधा डायरेक्ट ऐड हो सकते हो, ठीक है। तो तो मैं यहाँ पे यहाँ पे मतलब मेनली क्या रहेगा और आगे कि डेल एम का मान ऋणात्मक हो जाता है। इसका कारण ये है कि उनमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या के साथ और भी कण उपस्थित होते हैं, जैसे कि अल्फा कण, इसीलिए उसका जो नाभिक बनता है उसका जो मास होता है वो बढ़ जाता है, बढ़ जाता है मतलब डेल एम का मान वहाँ पे ऋणात्मक हो जाता है। आप लोग इसको थोड़ा सा, मैं तो बोल रहा हूँ तो समझ में आ ही जा रहा होगा, लेकिन यदि इसको आप जो मैं यहाँ पे फार्मूला लिखाया था उससे भी समझ सकते हो। क्या फार्मूला था, डेल एम बराबर यहाँ पे प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉन की संख्या था, ठीक है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, इसको शॉर्टकट में शॉर्टकट में लिख रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे माइनस डेल एम था। डेल एम क्या था, नाभिक का द्रव्यमान। अब सोच लो जो नाभिक का द्रव्यमान बढ़ रहा है वो ज़्यादा हो जा रहा है, ये मान लो बहुत ज़्यादा हो जा रहा है इसकी मान से, तो ये क्या है, जाहिर सी बात है इसका मान ज़्यादा है, ये कम है, तो यहाँ पे क्या होगा, डेल एम का मान ऋणात्मक आएगा, आएगा ना। यहाँ पे इसका मान ज़्यादा है, मान लो ये दस है और ये आठ है, तो ऋण दो, डेल एम का मान ऋणात्मक आ रहा है। तो यहाँ से भी समझ सकते हो, और ऐसे तुम लोग जनरली ऐसे मतलब दिमाग से भी समझ सकते हो, मैं जो बोल रहा हूँ शब्दों में उसके हिसाब से। तो ये समझ में आ गया दूसरा पॉइंट। तीसरा एक लास्ट पॉइंट ये आप लोग इस डायग्राम से निष्कर्ष निकाल सकते हो कि जैसे जैसे डेल एम का मान बढ़ते जा रहा है, जैसे जैसे डेल एम का मान बढ़ते जा रहा है, तो ये किस टाइप से ग्राफ बन रहा है, एक सरल रेखा में ग्राफ बन रहा है। इधर भी एक सरल रेखा में ग्राफ बन रहा है, मतलब कंप्लीटली सरल रेखा तो नहीं बन रहा है, स्ट्रेट लाइन तो नहीं बन रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा अलग है, लेकिन अगर अप्रॉक्सीमेट मानोगे तो क्या दिख रहा है, एक सरल रेखा दिख रहा है। इसका मतलब क्या है कि डेल एम और द्रव्यमान संख्या ए में यदि हम लोग ग्राफ खींचते हैं तो एक सरल रेखीय ग्राफ प्राप्त होता है। इससे क्या निष्कर्ष निकाल सकते हो कि डेल एम का जो मान है वो ए के प्रोपोर्शनल होता है। ये एग्जैक्ट सही नहीं है ना, एग्जैक्ट सही नहीं है, इसको ऐसा मान सकते हैं कि डेल एम का मान है ए के मान के साथ क्या होते होते जाता है, बढ़ते जाता है। मतलब जैसे जैसे ए का मान हम लोग बढ़ाते जाएंगे वैसा वैसा डेल एम का मान भी बढ़ते जा रहा है। कंप्लीटली सही क्यों नहीं है ऐसा, क्योंकि देखो यहाँ इसके बाद थोड़ा सा डिफरेंट हो जा रहा है, ए ए का मान बढ़ने के साथ डेल एम का मान कम होता जा रहा है, ठीक है, लेकिन ऐसा आप लोग बोल सकते हो। तो ये तीन पॉइंट में इस ग्राफ को मैं एक्सप्लेन कर दिया हूँ, आई होप समझ में आ गया होगा। तो ये पूरा टॉपिक यहीं तक था, कंप्लीट है।
पहले क्या करोगे, Mass Defect के बारे में बताओगे क्या होता है Mass Defect. यदि ये चार नंबर में भी आ सकता है, दो नंबर में भी आ सकता है। दो नंबर में यदि आता है तो जो फार्मूला वगैरह जहाँ तक लिखाया था ए एम यू तक, वहाँ तक आप लोग लिखना। और यदि मान लो चार नंबर में आता है तो इस डायग्राम को भी बनाना पड़ेगा, ठीक है। और यदि स्पेशली बोला गया कि डायग्राम दो नंबर में भी कि डायग्राम को बनाना है तो फिर डायग्राम को आप लोग को बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आ गया होगा। यदि समझ में नहीं आया होगा, कुछ भी डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, वहाँ पे मैं क्लियर कर दूंगा। और कुछ भी पूछना होगा, बात करना होगा तो मेरे जो नंबर है उसमें आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये टॉपिक को ओवर करते हैं। पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। मिलेंगे फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, bye bye.